नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
हाल ही में Central India Group of Institution Lonara में महाराष्ट्र कांग्रेस व्यापार एवं उद्योग सेल के नवनियुक्त अध्यक्ष अतुल कोटेचा का डॉक्टर अनीस अहमद के हाथों सत्कार किया गया। इस कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि महाराष्ट्र कांग्रेस व्यापार एवं उद्योग सेल के नवनियुक्त अध्यक्ष अतुल कोटेचा, पूर्व कैबिनेट मंत्री डॉक्टर अनीस अहमद, निर्देशक डीडीयू के वाई तुषार मेश्राम, निर्देशक law college doctor S M Rajan, Central India Institute of Pharmacy के प्राचार्य Madan Kadve, Swati Bodhankar, Sagar Thakre, Central India College of Education की प्राचार्य doctor Swati Raut, Central India Women's College of Education की प्राचार्य doctor Seema Chikhale, principal Central India अध्यापक महाविद्यालय की प्राचार्य डॉक्टर यास्मीन सिद्दीकी और सेंट्रल इंडिया नर्सिंग कॉलेज की प्राचार्य बीना जॉय विशेष अतिथि के रूप में उपस्थित थे। इस कार्यक्रम का संचालन अफरोनिसा मैडम और आभार प्रदर्शन काजोल लिल्हारे ने किया। हिंगना तालुका में वानाडोंगरी नगर परिषद क्षेत्र और गढ़ ग्राम पंचायत सदगांव के सैकड़ों भाजपा, शिवसेना और कांग्रेस कार्यकर्ता पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग और पूर्व विधायक विजय घोडमारे पाटिल के नेतृत्व में विश्वास करते हुए राकांपा में शामिल हो गए। पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग और पूर्व विधायक विजय घोडमारे पाटिल ने दुपट्टा पहनाकर प्रवेश करने वाले सभी नवनियुक्त कार्यकर्ताओं का स्वागत किया। इस अवसर पर मंच पर कृषि उत्पन्न बाजार समिति के सभापति बबनराव आवले, उपसभापति योगेश सातपुते, नगरसेवक नारायण पाटिल, नगरसेवक प्रशांत सोमकुवर, राकांपा डिगडोह मंडल के अध्यक्ष प्रदीप कोटगुले, प्रदीप ठाकरे, सुधाकर धमांदे, अनूप दाखले आदि उपस्थित थे। प्रवेश करने वालों में वानाडोंगरी से निहाल शेंद्रे, शुभम भांगे, निरशाद महाजन, गोलू सुरजोस, सतीश मेवने, त्रिनल सालवाटकर, आकाश निंबुलकर, हर्षल नागपुरे, राहुल बिम्बालकर, मोहित कोहले, सूरज इटांकर, मनीष ढोबले, सुनील धुलेक, आशीष वडासकर, प्रणव वानखेड़े, शुभम रहाटे, राहुल बड़कल, सोनू चांदेकर, सुशील गावंडे, जबकि ग्राम पंचायत सदगांव से ग्राम पंचायत सदस्य बाबाराव वानखेड़े, नंदकिशोर कामले, अरुण कोडापे, सुनीता गोडघाट, सुनीता भुसारी, पल्लवी कैकड़ी, भारत फरकड़े, विकास चंभरे, राजकुमार नागपुरे और वानाडोंगरी व समूह ग्राम पंचायत सदगांव के सैकड़ों कार्यकर्ता शामिल हैं। आज़ादी के अमृत महोत्सव और महाराष्ट्र पुलिस की स्थापना दिवस के अवसर पर परिमंडल तीन के डीसीपी गजानन राजमाने ने अपने जोन में कार्यरत अधिकारी और कर्मचारियों का मनोबल बढ़ाने के लिए सत्कार समारोह आयोजित किया। बीते वर्ष उल्लेखनीय कार्य करने वाले अधिकारी और कर्मचारियों को सम्मानित किया गया। कार्यक्रम में police commissioner Amitesh Kumar, joint CP Ashwiti Dorje, DIG Naveen Chandra Reddy और डीसीपी सारंग आवाड़ भी उपस्थित थे।
आपराधिक मामलों में आरोपियों को सजा दिलाने में गणेशपेठ के इंस्पेक्टर भारत क्षीरसागर अव्वल रहे, जबकि बीट प्रणाली को अमल में लाने के लिए तहसील के इंस्पेक्टर जयेश भांडारकर को सम्मानित किया गया। मामलों का निपटारा, अवैध धंधों पर कार्रवाई और फिरियादियों का सामान वापस लौटाने में पांच पावली के संजय मेंढे सबसे आगे रहे। डिटेक्शन में लकड़गंज के थानेदार पराग पोटे सबसे आगे रहे। कोतवाली की सेकंड पीआई पीटी एकुरके और लकड़गंज की अमिता जयपुरकर को सर्वोत्कृष्ट महिला अधिकारी चुना गया। उल्लेखनीय डिटेक्शन, बीट अधिकारी, जांच और विभिन्न क्षेत्र में अच्छा काम करने के लिए सहायक पुलिस निरीक्षक विशाल माने, चंद्रकांत कोसे, अजय लिंगनुकर, रियाज मुलानी, अविनाश जायभाये, योगिता तराले, गणेश काले, स्वप्निल वाघ, वी आर बारंगे, अरुण बकाल और भाग्यश्री पुरी को भी सम्मानित किया गया। सामाजिक संस्था संजीवनी फाउंडेशन की ओर से जरीपटका के हीरानंद धर्मशाला में जरूरतमंदों को वस्त्र वितरण का कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस अवसर पर 300 पुरुषों को वस्त्र वितरित किए गए। संस्था के अध्यक्ष वाधनदास तलरेजा ने बताया कि इसके पूर्व रक्षाबंधन के पावन पर्व पर 350 महिलाओं को सलवार सूट का वितरण किया गया था तथा इस तरह के कार्यक्रमों का आयोजन नियमित अंतराल पर किया जाता रहेगा। इस अवसर पर सचिव सुरेश आहूजा ने बताया कि संजीवनी फाउंडेशन द्वारा जरूरतमंद व्यक्तियों को दवाइयां तथा होनहार छात्रों को एडमिशन तथा किताबों आदि के लिए सहायता प्रदान की जाती है। कार्यक्रम में अशोक मखीजानी, सुखदेव भागचंदानी, अशोक बी केवल रामानी, अशोक जेसवानी, गोवर्धन कोडवानी, राजेश स्वामनानी, गोपीचंद कुकरेजा, रमेश अटलानी, सतीश मूलचंदानी, युवराज दीपक आदि उपस्थित थे। इस कार्यक्रम में राम काछेला, राजेश लालवानी, विज्जू केवल रामानी आदि का सहयोग रहा। वेकोली मुख्यालय के सांस्कृतिक भवन में निदेशक डॉक्टर संजय कुमार ने 15 से 18 वर्ष आयु वर्ग के बच्चों के टीकाकरण का शुभारंभ किया। डॉक्टर संजय कुमार ने अपने संबोधन में कहा कि वैक्सीन लेने में संकोच न करें और अपने युवा साथियों को भी वैक्सीन लेने के लिए प्रेरित करें। आगे उन्होंने कहा कि वैक्सीन लेने के बाद भी कोरोना से संबंधित सभी नियमों का पालन अवश्य करें। इस अवसर पर सीवीओ अमित कुमार श्रीवास्तव भी उपस्थित थे। उन्होंने अपने बच्चों का भी टीकाकरण करवाया। डॉक्टर सुजाता सरमुकदम, डॉक्टर गोपाल कृष्णन, निदेशक के तकनीकी सचिव अनिल कुमार सिंह और कोल क्लब के सचिव नितिन गुप्ता ने बच्चों के लिए टीकाकरण केंद्र शुरू करने में खास भूमिका निभाई। उल्लेखनीय है कि वेकोली द्वारा अब तक अस्सी हजार से अधिक लोगों का टीकाकरण करवाया जा चुका है। बालिका व महिला मुक्ति दिन के अवसर पर लोकमंच ज्येष्ठ नागरिक मंडल म्हालगीनगर एवं म्हात्रे नेत्र पेढ़ी व हॉस्पिटल के संयुक्त तत्वाधान में म्हालगीनगर स्थित शिवाजी पार्क हनुमान मंदिर प्रांगण में निःशुल्क नेत्र चिकित्सा और मोतियाबिंदु शल्यक्रिया शिविर का आयोजन किया गया। शिविर का सैकड़ों नागरिकों ने लाभ उठाया।
शिविर की शुरुआत भारत की प्रथम शिक्षिका क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले का अभिवादन करके हुई। शिविर के पूर्व विधायक सुधाकर कोहले, हुडकेश्वर पुलिस थाने के सहायक पुलिस निरीक्षक सत्यवान कदम एवं उप पुलिस निरीक्षक राउत मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित थे। प्रास्ताविक भाषण मंडल के अध्यक्ष रमेश जांगड़े ने दिया तथा कार्यक्रम का संचालन मंडल सचिव व कार्यक्रम संयोजक डॉक्टर दीपक शेंडेकर ने किया एवं आभार कैप्टन प्रभाकर विंचूरकर ने माना। शिविर में महात्मे नेत्र अस्पताल के डॉक्टर निखिल, डॉक्टर अरविंद, भूपेंद्र, राजन व भूपेश ने अपनी सेवाएं प्रदान की। शिविर की सफलता के लिए नामदेव सिंगने, भास्कर गावंडे, प्रभाकर सवालाखे, वासुदेव खड़से, अरुण वानखेड़े, प्रमोद अंजनकर ने अथक प्रयास किए। कार्यक्रम में विजय चौधरी, रमेश साठवने, विठलराव धोटे, विजय नावकरकर, लक्ष्मीकांत जुमड़े, ज्ञानेश्वर टोंगे, भालचंद्र सबल, प्रभुनाथ खापेकर, मनोहर राव दुरुक्कर, नाना निकम, जगन्नाथ भोयर, आशा वानखेड़े, अशोक हर्षे, दुर्गा भांगे, व्यवहारे आदि प्रमुखता से उपस्थित थे। हाल ही में सूर्यनगर वुमन गार्डन में प्रभाग 24 के नगर सेवक व पूर्व मनपा सभापति प्रदीप पोहाने ने सावित्रीबाई फुले की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर पूजा अर्चना की। इस अवसर पर नगर सेविका सरिता कावरे, शंकर गौर, अजय तारोतकर, राजेश कुबितकर, नितिन माकाड़े, सोनाली हरडे, शिल्पा मोटघरे, शोभा शाह, विभा ठाकुर, अंजू इंगोले, प्रणय प्रणाली जुनघरे, सोनिया ईश्वर, उर्मिला पाल, सुधा हतिवारे, भावना पटेल, सुमन चौधरी, नीलम कुमार, प्रीति शाह, सुचिता क्षीरसागर, गीता चोपड़ा आदि मान्यवर उपस्थित थे। एसएसडी सेवा मिशन की ओर से सुखधाम येरला शीतला माता मंदिर झिंगाबाई टाकली में निःशुल्क स्वास्थ्य एवं वैक्सीन शिविर का आयोजन किया गया। स्वास्थ्य शिविर में डॉक्टर राम थारवानी के नेतृत्व में चार सौ सतासी लोगों के स्वास्थ्य की जांच की गई। शिविर में सानिया अमित थारवानी के सहयोग से वैक्सीन के साथ साथ निःशुल्क दवाइयां भी वितरित की गई। घनश्याम दास कुकरेजा, पार्षद वीरेंद्र कुकरेजा, वाधन दास तलरेजा, अशोक केवल रामानी, भागचंदानी, विजय कुकरेजा, आशा मेडिकल, भारत एजेंसी, दर्शन थारवानी, पूजा मोरियानी समर्थ, ईशा, सीमा, नैतिका, कोमल, रिंकू, लक्ष्मी बोरकर, महक थदानी, प्रदीप बालानी ने सेवा कार्य में सहयोग कर शिविर की सफलता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। चिकित्सकों ने जांच के पश्चात मरीजों को सलाह दी। शिविर में सनफ्लू, एमएमआर, थायराइड सहित अन्य बीमारियों के लिए मरीजों को निःशुल्क वैक्सीन एवं दवाइयां दी गई।
पूर्व मंत्री डॉक्टर अनीस अहमद ने भारत के राष्ट्रपति कार्यालय, केंद्रीय गृह मंत्रालय, सूचना और प्रसारण मंत्रालय, मुख्यमंत्री कार्यालय और राज्य गृह मंत्रालय सरकार को ज्ञापन सौंपकर सरकार को इस बात से अवगत कराया कि बुलीबाई ऐप को लेकर अल्पसंख्यक समुदाय, खासकर महिलाओं में आक्रोश बढ़ रहा है। डॉक्टर अनीस अहमद ने कहा, ऐप खोलने के बाद एक महिला का चेहरा बेतरतीब ढंग से बुलीबाई के रूप में प्रदर्शित होता है। ट्विटर पर पत्रकारों सहित अन्य प्रतिष्ठित महिलाओं की तस्वीरें अपलोड कर दी गई। डॉक्टर अहमद ने कहा कि पीड़ितों को ट्रोल करने और परेशान करने के लिए बनाए गए बुलीबाई ऐप के चालकों के खिलाफ सरकार को कार्रवाई में तेजी लाने की जरूरत है। इसी तरह के अपराध की पुनरावृत्ति न हो, इस बात को लेकर सरकार और पुलिस विभाग ने ठोस कदम उठाना चाहिए। सैकड़ों महिलाओं को ऐप पर नीलामी के लिए सूचीबद्ध किया गया था, जिसमें बिना अनुमति के फोटो खिंचवाए गए थे और असली तस्वीर के साथ छेड़छाड़ की गई थी। उन्होंने यह भी उल्लेख किया कि यह एक साल से भी कम समय में ऐसी घटना दूसरी बार हुई है। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दत्त के मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामवाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा श्री अस्पताल पांचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। पूरे अनाथों की माता के नाम से प्रसिद्ध समाज सेविका सिंधुताई सकपाल को बेटिया शक्ति फाउंडेशन द्वारा वेंकटेश सोसाइटी के मैदान पर श्रद्धांजलि अर्पित की गई। कार्यक्रम की अध्यक्षता वेंकटेश नगर ओनर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष रामकोटी वज्जा ने की। वरिष्ठ सामाजिक कार्यकर्ता डॉक्टर मनोहर व्यास फाउंडेशन के मार्गदर्शक संजय सावंत सुखा, पूर्व सैनिक अमोल राउत, सुषमा फुसे, वरिष्ठ सामाजिक कार्यकर्ता पप्पू सातपुते, अक्षय मोरघड़े, पंढरी कड़ू प्रमुखता से उपस्थित थे। कार्यक्रम का संचालन फाउंडेशन के तेजस्विनी कातुरे ने किया। सिंधुताई के कार्यों की जानकारी फाउंडेशन की साक्षी चतुर कल्याणी कोटरंगे ने दी। इस अवसर पर फाउंडेशन की चंद्रमणि हटवार, किरण शेंडे, अश्विनी रुयारकर, पूनम बेलेकर, भाग्यश्री कोटंगे, सलोनी कुकड़े, वीना मेश्राम, श्रद्धा कोठारकर, अंकिता गजभिये, दामिनी सावरकर, कृतिका थुले, प्रतीक्षा भोयर, श्वेता शहारे, निकिता मराठे, सपना कंगाले, समृद्धि मोहुरले, अर्पिता चिड़े, अपेक्षा उइके आदि उपस्थित थे।
विगत पाँच वर्षों से खामला के उत्साहित युवाओं द्वारा Nagpur से शिरडी, पंढरपुर की साइकिल यात्रा का आयोजन किया जा रहा है। इस वर्ष भी साई मंदिर वर्धा रोड से ओम साई राम के जयघोष के साथ यात्रा की शुरुआत हुई। यात्रा में सचिन झंझाड़, सौरभ कुलकर्णी, अक्षय चतुरकर, आशीष फुंडे, सचिन उइके, शुभम मनघटे, रोहन पांडे, मोहन विनायक बागड़े आदि साई भक्तों का समावेश रहा। यात्रा का मुख्य उद्देश्य साई बाबा भक्ति संदेश, प्रदूषण मुक्ति आदि विषयों के बारे में लोगों में प्रचार करना था। रेलवे प्रशासन द्वारा यात्रियों की बेहतर यात्रा सुविधा व अधिकाधिक यात्रियों को कंफर्म बर्थ उपलब्ध कराने हेतु दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत चलने वाली गाड़ी संख्या दो दो छह चार सात, दो दो छह चार आठ कोरबा कोचुवेली कोरबा एक्सप्रेस में एक अतिरिक्त स्लीपर कोच की सुविधा अस्थायी रूप से उपलब्ध कराई जा रही है। एक अतिरिक्त कोच की सुविधा अस्थायी रूप से कोरबा से कोचुवेली से 10 एवं 13 जनवरी को उपलब्ध रहेगी। इस सुविधा की उपलब्धता से इस गाड़ी में यात्रा करने वाले अधिकाधिक यात्री लाभान्वित होंगे और उन्हें बेहतर सुविधाएं प्राप्त होंगी। इस आशय के विचार वरिष्ठ रेल अधिकारियों ने व्यक्त किए हैं। कोराडी रोड स्थित मॉडर्न स्कूल के प्रांगण में जिंगल बेल्स किंडरगार्टन में हाल ही में हुए स्केटिंग प्रतियोगिता में बच्चों ने अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किया। Speed sporting association Varna enterprises skating द्वार प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था। इस प्रतियोगिता में 8 से 10 वर्ष आयु के सिद्धेश कहार ने प्रथम स्थान दर्ज करवाकर स्वर्ण पदक जीता। मुख्य अतिथि में पूर्व महापौर संदीप जाधव, उपेंद्र वर्मा, संजय तालेकर तथा अन्य मान्यवर उपस्थित थे। अतिथियों ने सभी विजेताओं का सत्कार किया। हुसैन राजा, सोनल शेट्टी, नोहल वाघ, सिद्धार्थ पाठक, पृथ्वीराज बाघ, दक्ष सावंत, शिवन्या धारीवाल, अगस्त्य अतकरी, जुनेरा फातिमा, हिमांशु पांतावले आदि खिलाड़ियों ने पुरस्कार जीते। आयोजकों की ओर से स्पीड स्केटिंग के शैलेश डोबले, नितिन कठोते का पुष्पगुच्छ देकर सत्कार किया गया। राजपूत समाज सेवा संस्था पारडी Nagpur तथा श्री राष्ट्रीय राजपूत करनी सेना का वार्षिक पंचांग कैलेंडर 2022 का विमोचन पारडी स्थित कार्यालय में संपन्न हुआ, जिसमें प्रमुख रूप से श्री राष्ट्रीय राजपूत करनी सेना के महाराष्ट्र अध्यक्ष अर्जुन सिंह ठाकुर, सूरज सिंह ठाकुर, राष्ट्रीय प्रवक्ता तथा कार्यालयीन सचिव भारत महाराष्ट्र प्रदेश महासचिव जीत सिंह बुंदेला, ऋषिकेश सिंह ठाकुर, राजपूत महासभा के जिलाध्यक्ष अरविंद सिंह राजपूत, राजपूत समाज संस्था के अध्यक्ष विश्वजीत सिंह मुंडले, उपाध्यक्ष प्रताप सिंह जवार, सचिव जयकिशन सिंह सोलंकी, कैलाश सिंह सोलंकी तथा समस्त कार्यकारिणी व श्री राष्ट्रीय राजपूत करनी सेना के युवा संगठन के पदाधिकारीगण उपस्थित थे।
अखिल भारतीय सिंधी समाज विदर्भ प्रांत की ओर से जरीपटका क्षेत्र में सिंधी समाज की मातृभाषा सिंधी बोली को घर घर में बोलने एवं सिंधी बोली का बच्चों व बड़ों में प्रचार प्रसार करते हुए सिंधी भाषा में लिखे 60 स्लोगन के बैनर व स्टिकर के माध्यम से संदेश दिया जा रहा है। इस अवसर पर सभी ने मिलकर संकल्प लिया कि हम अपने परिवार के सदस्यों से सिंधी भाषा में ही बातचीत करेंगे एवं सिंधी समाज के सभी कार्यक्रमों में सिंधी बोली का उपयोग करेंगे। इस अवसर पर प्रमुख रूप से अखिल भारतीय सिंधी समाज विदर्भ प्रांत के अध्यक्ष गोवर्धन कोडवानी, राष्ट्रीय सलाहकार सुंदरलाल तारवानी, राष्ट्रीय सचिव दौलत कुंगवानी, राष्ट्रीय सचिव सतीश मीरानी, सलाहकार वाधनदास तलरेजा, महासचिव रवि चंदवानी, विदर्भ प्रवक्ता अशोक आहूजा, श्रीचंद मोहनानी, हरीश मूलचंदानी, सुखदेव भागचंदानी, भागचंद केवल रामानी, राजेश स्वामनानी आदि की उपस्थिति रही। भाजपा जैन प्रकोष्ठ के महाराष्ट्र प्रदेश प्रमुख ईशा ताई की संकल्पना के अनुसार Nagpur में भाजपा जैन प्रकोष्ठ विदर्भ सह प्रमुख रेणुका काशीकर, जिला अध्यक्ष प्रीति नितिन राका एवं उप प्रमुख रानी अमित पारेख एवं सभी जैन महिला प्रकोष्ठ सदस्यों की उपस्थिति में सावित्रीबाई फुले जयंती के अवसर पर मान्यवरों का सत्कार किया गया। समाज के जैन पाठशाला की फाउंडर मेंबर सरला कामदार ने पिछले पंद्रह वर्षों से अविरत जैन बच्चों को धर्म शिक्षा देने का नेक कार्य किया है, जो अत्यंत सराहनीय है। उनके साथ जैन पाठशाला की शिक्षिका अवनी बदानी का भी सत्कार किया गया। सत्कार मूर्ति सरला कामदा, अवनी बदानी आदि मान्यवरों ने सावित्रीबाई फुले की राह पर चलकर बच्चों को शिक्षित किया है। इस आशय के विचार कार्यक्रम में उपस्थित गणमान्य नागरिकों ने व्यक्त किए। Mahametro Nagpur Kasturchand park Sitabuldi interchange Khapri metro station और सीताबर्डी इंटरचेंज से लोकमान्य नगर मेट्रो स्टेशन के बीच 26.5 किलोमीटर के रूट पर मेट्रो ट्रेनों का संचालन हो रहा है। जल्द ही इसमें सीताबर्डी इंटरचेंज से प्रजापति नगर मेट्रो स्टेशन तक 8.5 किलोमीटर और कस्तूरचंद पार्क मेट्रो स्टेशन से ऑटोमोटिव चौक मेट्रो स्टेशन तक 5 किलोमीटर रूट भी शामिल कर दिया जाएगा। इसके अलावा महामेट्रो ने Nagpur मेट्रो प्रकल्प के मेट्रो स्थानक पर बड़े पैमाने पर किराया पट्टा तत्व पर व्यावसायिक उपक्रम चलाने 15 साल की अवधि के लिए महामेट्रो Nagpur मेट्रो रेल परियोजना के Khapri metro station, new airport metro station, airport metro station, Ujjwal Nagar metro station, Jaiprakash Nagar metro station, Chhatrapati Chowk metro station, Congress Nagar metro station, Sitabuldi interchange metro station और गड्डी गोदाम चौक मेट्रो स्टेशन पर बिल्डअप स्पेस इस्तेमाल करने का लाइसेंस तथा इसके अतिरिक्त Nagpur मेट्रो रेल प्रकल्प के रिच वन और रिच थ्री रूट के चुने हुए मेट्रो स्टेशन पर 100 वर्ग मीटर से कम जगह पर 9 वर्ष की अवधि के लिए व्यवसाय करने का लाइसेंस प्राप्ति हेतु निविदाएं आमंत्रित की है। विशेषज्ञों का मानना है कि यह निर्णय मेट्रो स्टेशनों पर व्यावसायिक उपक्रमों के लिए सुनहरा अवसर साबित हो सकता है।
श्री राम इस एक शब्द में संपूर्ण सृष्टि समाई हुई है। आप निराकार ब्रह्म के उपासक हो या फिर दशरथ पुत्र के, राम नाम एक अग्नि के रूप में सभी पापों को जलाकर भस्म कर देता है। कलयुग में भी यह छोटा सा शब्द श्रद्धालुओं के समस्त पापों को समाप्त करने वाला है। रा शब्द अग्नि का स्वरूप है। रा शब्द यह हमारे दुष्कर्मों का दाह करने वाला शब्द है। वही म शब्द जल तत्व का प्रतीक है। जल आत्मा की जीवात्मा पर विजय का कारक है। इस प्रकार पूरे तारक मंत्र श्री राम जय राम जय जय राम का अर्थ है शक्ति से परमात्मा पर विजय। उक्त आशय के उद्गार अखंड भारत विचार मंच की ओर से आयोजित संगीत में श्री राम कथा में चित्रकूट धाम निवासी राजन महाराज ने व्यक्त किए। श्री राम कथा मानकापुर के प्राचीन शिव मंदिर में आयोजित की जा रही है। कथावाचक ने आगे कहा कि आध्यात्म विज्ञान में पाया गया है कि जो व्यक्ति रा शब्द का उच्चारण करता है तो इसके साथ साथ उसके आंतरिक पाप बाहर आ जाने के कारण उसका अंतकरण निष्पाप हो जाता है। राम का नाम गम, फिक्र तथा चिंता को चकनाचूर कर देता है। nagpur जिले में मरीजों की संख्या दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है। ऐसे में जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने बुधवार को टीकाकरण में तेजी लाने, टेस्टिंग की संख्या बढ़ाने और कोरोना रोकथाम के उपायों के लिए दंडात्मक कार्रवाई और अधिक कठोर करने के निर्देश देने के साथ ही जिले में कक्षा पहली से आठवीं तक की ऑफलाइन कक्षाओं को बंद करने के आदेश दिए हैं। पालक मंत्री ने इस मुद्दे पर संभागीय आयुक्त कार्यालय में एक उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक बुलाई। बैठक में जिला परिषद अध्यक्ष रश्मि बर्वे, महापौर दयाशंकर तिवारी, संभागीय आयुक्त प्राजक्ता लवंगारे वर्मा, nagpur के पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार, कलेक्टर आर विमला, मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी, जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, जिला पुलिस अधीक्षक डॉक्टर विजय मगर, पुलिस उपायुक्त बसवराज तेली और टास्क फोर्स के सभी वरिष्ठ सदस्यगण उपस्थित थे। बैठक के दौरान पालक मंत्री ने टास्क फोर्स से वरिष्ठ चिकित्सा विशेषज्ञों की राय मांगी। बैठक के दौरान nagpur में मौजूदा कोरोना वायरस संक्रमण, इसकी व्यापकता और मरीजों की बढ़ती संख्या पर चर्चा की गई। इसके बाद उन्होंने जिले के मौजूदा हालात की समीक्षा की। जिलाधिकारी आर विमला और जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर ने पालक मंत्री को विभिन्न संबंधित मुद्दों और जिला प्रशासन द्वारा उठाए जा रहे कदमों से अवगत कराया।
तो nagpur_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।